किसान भायों आज हम बात करेंगे टिकाव लाक के प्रबंधन के बारे में अभी तिसरा जो फैक्टर है जो टिकाव खेती करने के लिए वो है कूपे सिस्टेम कूपे सिस्टेम में क्या है हर साल हम लोग एक पेर को यूज नहीं करते हैं लैक लगाने के लिए इसके लिए कूसुम के केस में हम लोग फोर कूपे सिस्टेम और फाइब कूपे सिस्टेम करते हैं क्योंकि हर छे महिना का इंटर्वल में हम लोग पूरिंग करते हैं और आपका कूसुम पेर में च्छे माईना के इंटराल मेर पूरी होता है और देर साल होता है इस लिए पूनिंग के लिए ये कूपे सिस्टेम हम लोग लागू करते हैं तो पेड एक पेड में एक बर कटने का बाद दू साल का बाद फिर उसका नामबार आता है खेती करने के लिए तो sufficient isches मिलता है इससे पेड का पैडल भी सुरक्षीत रहता है पेड को हम लोग खेती करते करते बहुत ईग्जोस्ट हो जाता है और एक्जास्ट सेβ प्ैजासन से बचाने के लिए हम लोगे पेड में भी कुछ खाद पानी के इस्तेमाल करते हैं, तो ओ किस रेट से करते हैं, एक average size का जो बेर का पेड है, उसमें करीब 2 kg चुना, 300 g यूडिया, 300 g डी अपी और 800 g MOP खाद देते हैं, MOP खाद का मात्रा ज्यादा देते हैं, क्योंकि MOP खाद ऐसा खाद है कि जो पेड क को भी चाहिए होता है, और लाक कीट को भी चाहिए होता है, तो इसलिए इस रेट से हम लोग खाद का application करते हैं, तो पेड भी सुरक चित रहता है, प्रोडक्शन भी उसका अच्छा रहता है, वही केस जो खाद आपका फ्लेमिंजिया, सिमिया लटा के लिए जब 30 ग्राम nitrogen, 35 ग्राम nitrogen, 30 ग्राम potassium और 5 ग्राम phosphorus का खाद हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो पेड भी सुरक चित रहेगा, प्रोडक्शन भी अच्छा रहेगा, आप किसान भी उससे काफी आपका profit मिलने लगेगा, अधिक साधिक लाब लेना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या स संदेज देंगे, कैसे वो इस भी साधिक से जूड़े रहे हैं? यह बहुत इंपोर्टेंट एक क्रॉप है, कैई एरिया में हम लोग देखे हैं कि agriculture income, पहला income होते हैं, पहला जो most उसका आई देने वाला source होता है, और लाग की खेती second number में आता है, तिसलिए लाग का खेती क जो new technology है, उसको किसान को अपनाना चाहिए, और new technology इस तरीके से हम लोग जो प्रोग्राम करते हैं, उसमें हम लोग new technology को किसान भाई का सामने ले आते हैं, इसके आलवा हमारा संद्थान में कई किसान आकर के विजिट कर सकते हमारा institute का जो website है, उसमें भी जाकर के देख सकत हमारा institute ने एक app, mobile application डिवलप किया है, जो की YouTube में भी उपलब्ध है, लाग का doctor नाम करके, तो उसको भी download करके, किसान भाई उससे काफी कुछ information ले सकते, जो जो information हमने आभी बताया, सारे information आपको वहाँ पर मिल जाएगा, कोई किसान अगर इसको छुट गये हैं देखने में तो app डाउनलोड करके भी उसको हम लोग किसान भाई आपडेट हो सकते